ब्लू मसकारा को इस तरह करें क्यारी आँखे लगेंगी बेहत खूब सूरत इस बात में कोई दुरायन नहीं है कि आई मेकप आपके पूरे लोग में बत और गेम चेंजर काम करता है यही कारण है कि महिलाएं सबसे ज्यादा अपने आई मेकप पर फोकस करती हैं कई बार माईलाएं अपने लोग को कलरफूल बनाने के लिए आई मेकप में कई क्लास को एड करती हैं अब तक आई मेकप में केवल आई शेडो या आई लाइनर में ही डिफ्रेंट क्लास का इस्तिमाल किया जाता था लेकिन अब मसकारे में भी कई कलर्स का इस्तिमाल होने लगा है कल रफुल मसकारा आपके पूरे आई मेकप को चेंज कर देता है यूँ तो आपको मसकारे में आपको कई कलर्स आसानी से मिल जाएंगे लेकिन ब्लू एक ऐसा कलर है जो किसी भी स्किन टोन की महिला पर अच्छा लगता है इतना ही नहीं आप अपने आई मेक अप गेम को एन ओन्स करने के लिए ब्लू मस्कारे को कई बेहतरीन तरीके से अपलाई कर सकती है और इस मस्कारे से कई डिफ्रेंट लोग क्या री कर सकती है अगर आप यह सोच रही है कि आप ब्लू मस्कारे को अपनी आईज पर अलग-अलग तरह से किस तरह अपलाई करें तो चलिए आज इस लेक में हम आपको इस बारे में बता रही है अपर और लो आइलाश यह ब्लू मस्कारा अपलाई करने का एक सिंपल और बेसिक तरीका है लेकिन यह देखने में काफी अच्छा लगता है इस स्टाइल से आप अपर और लो आइलाश दोनों में ही ब्लू मस्कारा को अपलाई किया जाता है इस तरह मस्कारा अपलाई करते समय आपका ही लुक्स क्रियेट कर सकती है मसलन अगर आप अपने लोग को सटल रखना चाहती है तो ऐसे में आप एउडाई शेडो को चुने आप चाहें तो इस टेप को स्किप भी कर सकती है अपर लैश लुक अगर आपको ऐसा लगता है कि दोनों आई लैश पर ब्लू मस्कारा अपलाई करने से आपकी आईज अजीब लगेगी या आप पहली बार कल रखुल आई लैश को अपलाई कर रही हैं तो ऐसे में आप एक लैश लुक भी रख सकती है इस से आपका लुक बालेंस नजर आएगा इसके लिए आप अपर आई लैश पर ब्लू मस्कारा लगाएं इसके बाद आप ब्लू आई लैश पर ब्लाइक अच्छा लगेगा Blue mascara with thin liner यह एक ऐसा style है जो आप casuals में काफी अच्छा लगता है अगर आप college going girl हैं तो ऐसे में आप इस तरह से blue mascara को apply कर सकती है इसके लिए आप पहले eye lid पर light eye shadow apply करें इसके बाद आप बहुत thin black eye liner को लगाएं आखिरी में आप blue mascara से अपने eye makeup को complete करें यह देखने में बेहद ही अच्छा लगता है